Hello students, प्यारे शौरे वीरो, जैहिन and welcome to शौरे भारत डिफेंस योद्धा यूट्यूब चैनल जैसा कि आप सभी जानते हैं, शौरे भारत आपको हमेशा लेटेस्ट अपडेट से अवगत कराता रहा है और इसी श्रंकला में आज एक बहुत इंपोर्टेंट अपडेट आप सभी के लिए आप में से जो भी स्टुडेंट्स इंडिया नेवी में अपना गौरफपून करियर बनाना चाहते हैं उनके लिए एक बहुत इंपोर्टेंट अनाउंस्मेंट इस वीडियो को ध्यान से सुनियेगा और ध्यान से समझेगा राइट इंडिया नेवी ने अगनीवीर SSR यानि की सीनियर सेकेंडरी रिकूट टू-2023 बैच के लिए ओफिशल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है अच्छी संख्या में यहां पर वेकेंसी हैं तेरा सो पैसट वेकेंसी हैं टोटल जिस मेंसे 273 वेकेंसी जो हैं वो रिजर्वड हैं फीमेल कैंडिडेट्स के लिए एक अच्छा अवसर नेवी में करियर बनाने का और बंपर वेकेंसी हैं स्टूडेंट्स इस अवसर को खोने ना दें अब ध्यान से सुनिएगा इस वीडियो में सभी important details स्टार्ट करते हैं सबसे पहले educational qualification से कोई भी वेकेंसी आती है आपका पहला काम है अपनी eligibility ensure करना सुनिए ध्यान से इंडियन नेवी अगनीवीर SSR का यदि आप exam देना चाहते हैं तो आपकी नियुनितम शेक्षनिक योगेता 10 प्लस 2 होनी चाहिए और ध्यान रहे 10 प्लस 2 में आपके subjects physics और maths compulsory और इन दोनों के साथ में chemistry, biology या फिर computer science में से कोई भी एक subject आपके पास में होना चाहिए और जिस भी board से आप 12th exam पास करें वो ministry of education government of India द्वारा मानेता प्राप्त board होना चाहिए आपका date of birth 1 November 2002 से लेकर के 30 April 2006 के बीच में होना चाहिए and most important ध्यान रखिएगा only unmarried male and female candidates eligible है इस vacancy के लिए apply करने के लिए जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि ये जो notification है ये जो vacancies आई हैं ये अगनीवीर के दाइरे में हैं तो जो अगनीवीर की terms and conditions हैं वो सारी ही as it is यहाँ पर apply होंगी और अगनीवीर की अगर आप terms and conditions जानना चाहते हैं तो मैंने एक पहले भी video publish किया था आप उसमें जाकर के अगनीवीर की पूरी terms and conditions जान सकते हैं Now students, selection process यानि कि यहाँ पर भरती प्रक्रिया क्या है तो ध्यान दीजिएगा यह जो selection process है भरती प्रक्रिया है यह दो stages में दो चरणों में divide की गई है First stage है इसका short listing stage जो की होगी एक computer based exam के माध्यम से और second stage है इसका written examination, physical fitness test and final medical examination आईए दोनों stages को एके करके हम लोग समझते हैं सबसे पहले students आपको अपनी online applications फिल करनी है Applications फिल करने के बाद first stage में होगा आपका एक computer based exam All India exam है यह और इस exam का purpose है सिर्फ short listing of candidates यानि कि एक state wise cut off निर्धारित की जाएगी उस cut off से उपर जितने भी students होंगे वो stage 2 के लिए eligible होंगे अब इस computer based exam का जो pattern है उसको समझिए यह एक objective type exam है bilingual paper यानि कि Hindi and English दोनों languages में आपको paper मिलेगा number of questions total होंगे 100 एक question एक number का है और एक घंडे का exam है exam में 4 sections है English, Science, Maths and GK हर एक section के प्रते एक section के 25 questions आपके सामने exam में आएंगे और examination का जो standard है वो रहेगा 10 plus 2 level का ध्यान रहे students 10 plus 2 level का आपका standard है paper का और आप कुछ sample papers या model papers और syllabus यदि देखना चाहते हैं तो Indian Navy की official site agnivirnavy.cdac.in पर जा करके आप देख सकते हैं and most important 0.25 की negative marking भी है students तो ध्यान रखिएगा अपने questions के answers देने में आपको पूरी साबधानी बरतनी है hit and trial method पर आप paper मत करिएगा next examination fees निरधारित की गई है 550 550 rupees पर candidate जिसको की आप online pay कर सकते हैं और pay करने के लिए या तो आप किसी भी bank की net banking या फिर किसी भी bank का visa master या रूपे credit card या debit card यूज कर सकते हैं या फिर UPI apps जैसे की google पे phone पे pay टीम का यूज करके भी आप online fees पे कर सकते हैं right now students जो भी students आप में से first stage यानि की computer based test clear करेंगे आप पहुँचेंगे recruitment प्रक्रिया के भरती प्रक्रिया के second stage में जहां पर सबसे पहले होगा आपका written exam और ध्यान रहे अब ये exam online नहीं होगा stage 2 का written exam Indian Navy का जो designated center है वहीं जाकर के होगा और exam के बाद exam pass करने के बाद next stage पे होगा आपका physical fitness test और finally होगा आपका medical examination भरती प्रक्रिया के दोनों चरण पूरे होने के बाद final merit list निकलेगी जो की अगनीवीर Navy की site पर उपलब्ध होगी October 2023 तक right now next important चीज़ students जो आपको समझनी है यहाँ पर आएए उस पर पहुँचते हैं और वो है apply कैसे करना है apply आपको करना है online एक बात दूसरी बात online application submit करने के लिए आपको जाना है Indian Navy की website अगनीवीरnavy.cdac.in पर और वहाँ पर जाकर के आप online application submit कर सकते हैं 29 मई से लेकर के 15 जून 2023 के बीच में online application submit करने से पहले ध्यान रखिएगा आपके जो important documents है related to educational qualification, date of birth and identity इन सभी documents को ready scan करके अपने पास में handy रखिएगा so that आप जब online application fill करने जाएं तो आप तुरंत अपने documents upload कर दें और साथ ही photograph भी आप scan करके रखिएगा photograph अपरेल 2023 से पुराना नहीं होना चाहिए ये एक बहुत important point है ध्यान रखिएगा right next जब photo आपकी चुमाएं तो ध्यान रखेंगे आपके हाथ में एक slate होगा और slate पर आपका name और जिस date को वो photograph ली गई है वो date clear clear mentioned होना चाहिए without date and without name photographs जो है वो reject हो जाएंगे right so students maximum information in fact लगबख सारी information मैंने आपको दी है इस notification को आप download कर सकते हैं अगनीवीर नेली की official website से और अब सबसे important बात SSR के exams के लिए तैयारी कैसे करनी है तैयारी करने के लिए और करवाने के लिए आपके साथ में कंदे से कंधा मिला करके खड़ा है शौरे भारत आप आप सभी लोग प्ले स्टोर पे जाएं प्ले स्टोर से शौरे भारत आप डाउनलोड करें और आप के जो शांदार बहतरीन फीचर्स हैं जैसे की live classes, video lectures, practice sets, live exams, doubt box and e-books ये सभी features आपकी तयारी को और strong और मजबूत बनाएंगे और आपका selection ensure सुनिश्चित करेंगे All the best students आप सभी के उजवल करियर के लिए शौरे भारत परिवार की और से धेर सारी शुप कामना है, जैहिंद